Google का बड़ा एक्शन, प्ले स्टोर से रिमूव हुए शादी नौकरी डॉट कॉम समेत ये ऐप। गूगल ने कुछ भारतीय ऐप्स पर एक बड़ा एक्शन लिया है। गूगल ने इन 10 ऐप्स को अपने एंड्रॉयड प्ले स्टोर से रिमूव कर दिया है। इस लिस्ट में कई जाने माने नाम भी हैं। इसमें शादी डॉट कॉम, नौकरी डॉट कॉम, ninety nine acres जैसे नाम शामिल हैं। बीते साल कंपनी ने कुछ ऐप डेवलपर को चेतावनी भी दी थी। दरअसल कुछ ऐप्स गूगल की बिलिंग पॉलिसीज पर फेल नजर आए। इसके बाद उन्हें चेतावनी दी गई। अब आखिरकार गूगल ने 10 ऐप्स पर एक्शन लेते हुए इन ऐप्स को गूगल प्ले स्टोर से रिमूव करने का फैसला लिया है। हालाँकि अभी तक गूगल ने सभी डिस्प्यूटेड ऐप्स की लिस्ट जारी नहीं की। इन ऐप्स पर लिया है एक्शन। गूगल की तरफ से कुछ ऐप्स पर एक्शन लिया गया है, जिनके नाम की जानकारी सामने आई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये नाम Kuku FM, Bharat matrimony, Shaadi dot com, Naukri dot com, ninety nine acres, truly madly, quack quack, stage, A L T T और दो अन्य ऐप हैं। जानिए क्या है मामला। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यह मामला सर्विस फीस पेमेंट न देने का है। इसी वजह से टेक जगत के दिग्गज प्लेटफॉर्म ने इन ऐप्स को रिमूव करने का फैसला लिया है। दरअसल कई स्टार्टअप चाहते थे कि गूगल की तरफ से चार्ज ना लगाया जाए और फिर उन्होंने ये पेमेंट नहीं की। हालाँकि ये मामला सुप्रीम कोर्ट भी पहुँचा। गूगल को इसमें हरी झंडी मिल गई और ऐप्स को कोई राहत नहीं दी। इसके बाद स्टार्टअप को फीस का भुगतान करने को कहा या फिर उनके ऐप्स को हटाया जाएगा। गूगल की पॉलिसी की आलोचना भी की गई। कुकू एफएम के सीईओ लालचंद बिशु ने एक्स प्लेटफॉर्म यानी पुराने ट्विटर पर पोस्ट करके गूगल की आलोचना की और उसके फैसले को गलत ठहराया। नौकरी डॉट कॉम और 99 एकर्स के फाउंडर संजीव बिखचंदानी ने भी पोस्ट करके गूगल के प्रति अपनी नाराजगी जाहिर की। हालाँकि अब इन ऐप्स की प्ले स्टोर पर कब तक वापसी होगी, उसके बारे में अभी कोई डिटेल्स सामने नहीं आई है।